नमस्कार दोस्तों, एक छोटी सी शॉर्ट डालकर मैंने आपसे वादा किया था कि सोनाक्षी सिन्हा जो अचानक गायब हो गई हैं, फिल्मों में नज़र नहीं आ रही हैं, उनके बारे में मैं आपको विस्तार से जानकारी दूंगा कि आखिरकार उनके करियर में चल क्या रहा है। और उस छोटी सी शॉर्ट को आप लोगों ने लगभग पचासी अस्सी हज़ार लोगों ने उसे देखा और सराहा, मुझे बड़ा अच्छा लगा। तो मैंने गहन सर्च की, ये जानने की कोशिश की कि सोनाक्षी सिन्हा क्या कर रही हैं, उनकी पर्सनल लाइफ में क्या चल रहा है और उनकी bollywood लाइफ में क्या चल रहा है, ये भी मैंने जानने की कोशिश की। और ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं इधर जो लगी हुई है, ये ये एक उनकी लेटेस्ट फिल्म शुरू हो रही है जिसकी शूटिंग अभी लंदन में शूटिंग हो रही है। इससे उनकी शुरुआत हो रही है वापसी की। और वापसी मैं इसलिए कह रहा हूँ कि 2019 में दबंग थ्री में आई थी, तीन साल हो चुके हैं, कोई फिल्म उनकी नहीं आई। छोटा सा एक रोल पिछले साल एक फिल्म आई थी भुज, अजय देवगन की, उसमें एक छोटा सा रोल था गांव की एक लड़की का जिसे किसी ने नोटिस भी नहीं किया। और सोनाक्षी सिन्हा अब शूटिंग स्टार्ट कर रही हैं निकिता रॉय नाम की इस फिल्म की। इस फिल्म के बारे में मैं आपको बता दूं कि जब उन्हें लगा कि bollywood में कोई उन्हें फिल्मों में नहीं ले रहा है तो उन्होंने अब ये फिल्म अपने घर की ही शुरू की है। इस फिल्म के बारे में आपको बता दूं, इस फिल्म का नाम है Nikita Roy and the book of darkness. इसकी शूटिंग लंदन में शुरू है और इस फिल्म के जो निर्देशक हैं वो इनके भाई हैं कुश सिन्हा। आपको पता ही होगा कि सोनाक्षी सिन्हा के भाई हैं लव और कुश। उनके लिए कैरियर का कैरियर का आगाज करने जा रही हैं, वो डायरेक्टर बन रहे हैं और इसमें लीडिंग कलाकार होंगी सोनाक्षी सिन्हा। इंस्टाग्राम पर कुश ने निकिता राय का पोस्टर भी शेयर किया और इसमें सोनाक्षी सिन्हा का लुक भी देखने को मिल रहा है और कुछ हॉरर फिल्म टाइप की लग रही है मुझे तो। और भाई कुश की फिल्म से नितिक्षा सोनाक्षी फिल्मी पर्दे पर वापसी करने जा रही हैं। और कुश ने लिखा कि मेरी मेरी पहली film Nikita Roy and the book of darkness की घोषणा करते हुए मुझे खुशी हो रही है। सोनाक्षी इन दिनों लंदन में है, शूटिंग चल रही है। उनके अलावा निकिता रॉय फिल्म में परेश रावल, सुहेल नैयर ये भी नजर आएंगे। और इस फिल्म का निर्माण एन वी बी फिल्म्स द्वारा किया जा रहा है, जिसके प्रमुख निकी भगनानी, विक्की भगनानी और अंकुर तकरानी हैं। कुश एस सिन्हा की क्रेटोस एंटरटेनमेंट और निकिता पाई फिल्म्स की किंजल घोने हैं। देखिए, कुश सिन्हा कुश एस सिन्हा की जो क्रेटोस एंटरटेनमेंट है ये भी अपनी घर की फिल्म है। और मैं आपको बता दूं कि जो बैनर अपना बना लिया इन्होंने, मुझे लगता है कि इस फिल्म में सारा पैसा सोनाक्षी का ही लगने जा रहा है। तो ये तो उनके कैरियर के फ्रंट पर खबरें हुई। सोनाक्षी सिन्हा अक्सर किन चीज़ों के लिए चर्चाओं में रहती हैं, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ। देखिए, सोनाक्षी सिन्हा के बारे में लोगों का कहना है कि वो जो bollywood की फिल्म अभिनेत्रियां हैं उनकी अन्य उनकी तरह से फिट फोर नज़र नहीं आती और बॉडी शेमिंग उनकी बहुत की जाती है, उनको आलोचना की जाती है कि वो फिट नहीं हैं, हैवी हैं, बहुत ज़्यादा वेट ओवर ओवर वेट हैं, इस तरह की बातें की जाती हैं उनकी। और काफ़ी हद तक सोनाक्षी सिन्हा इन चीज़ों को जानती भी हैं। उन्होंने कई बार इन चीज़ों को एक्सेप्ट भी किया है पब्लिकली और उन्होंने कहा कि जैसी मेरी बॉडी है मैं वैसी ही दिखती हूँ और मुझे इसमें कोई दूसरों के लिए बदलाव लाने की ज़रूरत है नहीं। लेकिन फिर भी यहाँ bollywood है, यहाँ पर आपको सुंदर, खूबसूरत, स्मार्ट तो दिखना होता है और बाकी जितनी भी सारी अभिनेत्रियाँ हैं वो अपने आप को बहुत ज़्यादा मेंटेन रखती हैं। तो ऐसी स्थिति में सोनाक्षी सिन्हा पर ये आरोप तो लगते रहेंगे, उन्होंने कई बार कोशिश भी की है। दूसरी ओर सोनाक्षी सिन्हा की जो पर्सनल लाइफ है वो सोशल मीडिया पर भी पहले इतनी नज़र आया करती थी जितनी अब उतनी नज़र नहीं आती है। सोनाक्षी सिन्हा को आपको याद होगा कि इनके पिता शत्रुघ्न सिन्हा साहब ने पहले बीजेपी छोड़ दी थी, बीजेपी के सांसद रहे थे, फिर 2019 में लोकसभा का चुनाव लड़े पटना से, रविशंकर प्रसाद से हार गए। इनकी माँ पूनम सिन्हा ने लखनऊ से समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव की टिकट पर चुनाव लड़ा, वो भी हार गई। और फिर इनके पिता शत्रुघ्न सिन्हा टीएमसी में चले गए और अभी हाल ही में उपचुनाव जीतकर आसनसोल से लोकसभा के सांसद बन गए हैं ममता बनर्जी की पार्टी के। उस समय जब इन्होंने अपनी माँ और अपने पिता के बारे में समर्थन किया उनका सोशल मीडिया पर चुनाव के समय, इन्हें ज़बरदस्त ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा। कुछ चीज़ों को लेकर इनकी चीज़ें बहुत विवादित भी रही, इनकी पर्सनल लाइफ भी विवादित रही। और इनकी पर्सनल लाइफ पिछले दिनों सुर्खियों में किस लिए आई थी, मैं आपको बताऊं कि सोशल मीडिया पर सलमान खान को और इन्हें लेकर भी चर्चाएं चलने लगी थी कि सलमान खान के साथ इनका अफेयर चल रहा है। कुछ लोगों ने ये भी कहना शुरू कर दिया था। सलमान खान ने ही दबंग फिल्म से इन्हें लॉन्च किया था, आप सब लोग जानते हैं। कुछ फर्जी तस्वीरें सोशल मीडिया पर चला दी गई थी। उन फर्जी तस्वीरों में सलमान खान को दिखाया गया था कि वो सोनाक्षी सिन्हा को अंगूठी पहना रहे हैं, लेकिन वो फोटोशॉप्ड फिल्म थी, फोटोशॉप्ड तस्वीरें थी और उन्हें फेक तरीके से बनाया गया था। खैर, उस तरह की खबरों पर तो मैं यकीन करता भी नहीं हूँ, लेकिन सोनाक्षी सिन्हा की जो पर्सनल लाइफ है वो निश्चित रूप से सुर्खियों में तो रही है और सुर्खियों में रही है वो इस वजह से रही है कि उनका जहीर इकबाल नामक एक नए अभिनेता के साथ अफेयर चल रहा है। ये खबरें सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रही हैं। यहाँ देखिए, वाइट जैकेट में सोनाक्षी के साथ खड़े हुए जहीर नजर आ रहे हैं।
जहीर इकबाल को लेकर काफ़ी खबरें सोशल मीडिया पर पिछले दिनों चली हैं। सोनाक्षी ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर, ट्विटर अकाउंट तो वो बंद कर चुकी हैं, इंस्टाग्राम अकाउंट पर कुछ तस्वीरें शेयर भी की हैं जहीर के साथ उन्होंने, और पब्लिक अपीयरेंस में बहुत जगह वो नज़र आई हैं जहीर के साथ, ये बात सही है। उन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कहा है, लेकिन इतना इसमें कोई शक नहीं है कि उनका जो इन दिनों रिश्ता है वो जहीर इकबाल के साथ चलता चल रहा है। उनकी लाइफ में उन्हें एक मिस्ट्री मैन कह सकते हैं। जहीर इकबाल bollywood से ताल्लुक़ रखते हैं। वे इकबाल रतनसी के बेटे हैं जो इकबाल खान सलमान खान के बचपन के दोस्त हैं, और जहीर सलमान के साथ अपने बचपन से लेकर जवानी तक का फ़ोटो सोशल मीडिया पर साझा करते हुए नजर आते हैं। वे नोटबुक, डबल एक्सेल, कमाल खान ऐसी फिल्मों में अपनी अदाकारी दिखा चुके हैं। इसके अलावा 2014 में आई सुहेल खान की फिल्म जय हो में भी काम कर चुके हैं, जिसमें सलमान खान लीड में थे, लेकिन इसमें उन्होंने बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर काम किया था। इसमें सलमान खान का नाम आप अक्सर सुनते होंगे जब भी सोनाक्षी का जिक्र आता है, लेकिन आपको सुनकर ये हैरानी होगी कि सोनाक्षी और जहीर खान के बीच जो जहीर इकबाल के बीच जो दोस्ती हुई, जिसे अब रोमांस का दर्जा दे दिया गया है, वो सलमान खान की वजह से ही हुआ। सलमान ने ही जहीर और सोनाक्षी की मुलाकात करवाई। जहीर ने अपने एक इंटरव्यू में पिछले दिनों ये कहा कि मैं ये सब बहुत समय से सुनता आ रहा हूँ, अब मुझे इन सब से फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो ठीक ही होगा, आपके लिए अच्छा है। आपको अगर यह सोचकर खुशी मिलती है कि मैं और सोनाक्षी साथ हैं तो आपके लिए खुशी की बात है, और अगर आप दुखी हैं तो I am sorry, इस बारे में बिल्कुल सोचना बंद कर दें। उन्होंने साफ तौर से एक्सेप्ट किया है। हालांकि इस बारे में लोग ये कह रहे हैं कि जहीर इकबाल उनके मंगेतर बन चुके हैं और सोनाक्षी ने कई मौक़ों पर अपनी एक एक रंग अंगूठी जो उन्होंने पहनी हुई थी वो भी लोगों को दिखाई है, लेकिन इनमें कोई अभी तक सच्चाई सामने नहीं आई है। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी बात दोस्तों मैं क्या बताना चाहता हूँ आपको, मैं सबसे बड़ी बात जो आपको बताना चाहता हूँ इन दोनों की दोस्ती को लेकर कि सोनाक्षी के जो पिता हैं शत्रुघ्न सिन्हा साहब, वो पूर्णतया एक हिंदूवादी उनकी सोच हमेशा से रही है। 20-25 साल बीजेपी जैसी पार्टी में रहे उन्होंने। आप देखिए उनका परिवार जो है बताते हैं, वो खुद बताते थे, एक इंटरव्यू में मैंने उन्हें देखा था कि राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न ये इन भाइयों के नाम हैं। लखन सिन्हा प्रोफेसर उनके बड़े भाई हैं और सबसे छोटे ये शत्रुघ्न सिन्हा हैं, और उनके घर का नाम रामायण है, बेटों का नाम लव कुश है। तो ऐसे में अगर उनकी बेटी एक दूसरे मजहब के युवक से शादी करेगी तो लोग सवाल तो उठाएंगे ही, और शत्रुघ्न सिन्हा को निश्चित रूप से इस बात का आभास भी होगा। लेकिन अब शत्रुघ्न सिन्हा भारतीय जनता पार्टी में नहीं रहे तो हो सकता है कि टीएमसी में ये एक्सेप्ट कर लिया जाए कि शत्रुघ्न सिन्हा का एक के जो दामाद हैं वो एक मुस्लिम अभिनेता हैं, तो हो सकता है कि उनको एक्सेप्ट कर लें वो जहीर इकबाल को। लेकिन निश्चित रूप से इसमें सवाल तो उठ ही रहे हैं, सोशल मीडिया पर खबरें भी बहुत चल रही हैं, और अभी इस पर हकीकत में दोनों तरफ से पुष्टि होना बाकी है। ना अभी सोनाक्षी ने कहीं कहा है और ना ही अभी जहीर ने कहा है कि वो दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं, लेकिन तमाम लोग, bollywood से जुड़े हुए लोग बताते हैं कि दोनों एक दूसरे के बहुत ज़्यादा करीब हैं और इनकी शादी कब होगी कहा नहीं जा सकता। कुछ लोगों ने तो अभी पिछले चार पाँच महीनों में ये खबरें चलानी शुरू कर दी थी कि सोनाक्षी सिन्हा प्रेग्नेंट हो गई हैं और इसलिए नज़र नहीं आ रही हैं। लेकिन अब निकिता रॉय नाम की फिल्म से वो अपनी कैरियर की फिर से रिलॉन्च कर रही हैं, जिसे उनके भाई निर्देशित करेंगे। ये जहीर के साथ नज़र आ रही हैं वो। और लेकिन अपनी फिल्म में, अपने भाई की फिल्म में जो डायरेक्टोरियल डेब्यू है इनकी निकिता रॉय, इसमें इन्होंने जहीर को क्यों नहीं लिया, ये भी बहुत बड़ा सवाल है। तो बहुत से लोगों ने मुझसे कहा था कि इसके बारे में कुछ जानकारी निकाल कर लाइए और मैंने जानकारी निकाली है। आशा करता हूं कि सारी अपडेट्स आपको पसंद आई होंगी। इस तरह के कुछ और भी वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं, किसी और स्टार के बारे में जानना चाहते हैं या bollywood या क्रिकेट, इससे जुड़ी हुई कोई इस तरह की जानकारी आप चाहते हैं तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताइए। ये वीडियो कैसा लगा ये भी बताइए और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होती है। नमस्कार।
Hi, this is Pooja Bedi, and I'd like to say that I'm deeply grateful to Harsh for his wonderful, wonderful and courageous reporting and the fact that he always stands up for what he thinks is right. Um, thank you, Harsh, uh, for all the support and all the love. And rock on. Everyone who's watching this, don't hesitate to press the like, share, subscribe button on his channel.